Good morning, good morning. वही चैप्टर हम शुरू करने जा रहे हैं बाबू, PARTS OF SPEECH। Phone रखिए और ऑनलाइन जुड़िए, एकदम तुरंत शुरू होने जा रहा है बाबू। ओके, आइए ऑनलाइन। बच्चों का डिमांड भी हो रहा है बाबू PARTS OF SPEECH का। PARTS OF SPEECH, इस चैप्टर में तीन वर्ड है बाबू, पहला पार्ट्स और दूसरा ऑफ और तीसरा स्पीच। सबसे पहले जो इस चैप्टर का हम लोग कंसेप्ट समझेंगे बाबू कि पार्ट्स का मतलब क्या होता है, ऑफ का मतलब क्या होता है और स्पीच का क्या मतलब होता है। क्योंकि टोटल grammar इसी पर निर्भर करता है, PARTS OF SPEECH पर कैसे निर्भर करता है। बस पांच मिनट हमसे जुड़े रहिए, कंसेप्ट मैं क्लियर कर दूंगा कि how the total grammar depends on PARTS OF SPEECH। Okay, तो याद रखना है बाबू, पार्ट्स मतलब होता है अंग और ऑफ मतलब होता है का के की, तो क्या समझ लो बाबू। और स्पीच का अर्थ हम अभी नहीं बताएंगे क्योंकि कंसेप्ट क्लियर करना है। तो क्या करेंगे बाबू कि स्पीच के जगह पर हम लोग यहां पर बॉडी समझ लेते हैं। बॉडी, बॉडी समझ रहे हैं, बॉडी यानी कि स्पीच के जगह पर हम बॉडी रख दिए कंसेप्ट क्लियर करने के लिए। जैसे मेरा बॉडी आप लोग समझ सकते हैं। तो इस बॉडी में जो है बहुत सारे अंग हैं, बहुत सारे पार्ट्स हैं। जैसे इसे हम नोज कहते हैं, इसे चीक कहते हैं, इसे कान कहते हैं, इसे बाल कहते हैं, इसे जो है ललाट कहते हैं। ये जो है चाइन है, देख रहे हैं ना, ये चेस्ट है, ये हैंड है, ये फिंगर है। तो ये सब पार्ट्स ऑफ बॉडी है, यानी कि पार्ट्स ऑफ बॉडी। तो जिस तरह से बॉडी का जो है अलग-अलग पार्ट्स होता है, सिमिलरली PARTS OF SPEECH यानी कि स्पीच का भी अलग-अलग अंग होता है, जिसे हम noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, conjunction, interjection के नाम से जानते हैं। ओके, दूसरी भाषा में हम बात करें बाबू तो यहाँ पर जो है स्पीच के जगह पर जहां हम बॉडी रखेंगे, रखे हैं, वहां पर अगर हेड ऑफ द फैमिली रख दें, यानी कि दादाजी को रख दें। दादाजी समझ रहे हैं, किसको रख दें बाबू? दादाजी को रख दें। मेरे ख्याल से दादाजी सब लोग समझ रहे होंगे, यानी कि ग्रैंड फादर। अब क्या हो गया बाबू? पार्ट्स ऑफ दादाजी। तो दादाजी के मान लीजिए कि जो है पांच पुत्र हो गए, चाहे आठ पुत्र हो गए, तो आठ पुत्र कौन कौन हो जाएंगे? तो noun, pronoun, adjective, adverb, verb, प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजक्शन, अब उसका अपना पोता होंगे, दादाजी के बेटे हो गए नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, तो उसके अब पोते होंगे, यानी कि नाउन भी अब पांच तरह से होगा, नए grammar के अनुसार तीन तरह से होगा, उसी तरह से प्रोनाउन भी होगा, एडवर्ब भी होगा, प्रीपोजिशन भी होगा। ये सारे जो है अलग अलग पार्ट्स जो है बढ़ते जाएंगे, जिस तरह से दादाजी, दादाजी के बेटे, अब दादाजी के पोते आ जाएंगे। ओके, मेरे कहने का मतलब था बाबू कि PARTS OF SPEECH के जगह पर मैंने स्पीच के जगह पर बॉडी रख दिया और दादाजी रख दिया, आपका कंसेप्ट क्लियर करने के लिए। ओके, जिस तरह से बॉडी में जो है पार्ट्स होता है, अलग अलग नाम होता है, सिमिलरली जो आप स्पीच देख रहे हैं ना बाबू, तो स्पीच का मतलब एक से अधिक जब शब्द जुड़ता है तो सेंटेंस बनता है, एक से अधिक सेंटेंस जब जुड़ता है तो क्या बनता है बाबू, एक पैराग्राफ बनता है, एसे बनता है, नोटिस बनता है, मैसेज बनता है, एप्लीकेशन बनता है, लेटर बनता है। मेरे ख्याल से सबको समझ में आ रहा है। ओके, अब जो हम बात करेंगे बाबू कि जो पैराग्राफ हुआ, एसे हुआ, अलग अलग वर्ड है ना, तो अलग अलग सबका नाम होता है। जैसे इसका अलग नाम है ना, ये नोज हो गया, ये चीक हो गया, ये फॉरहेड हो गया, ये ईयर हो गया, ये हेयर हो गया, ये चेस्ट हो गया, ये शोल्डर हो गया, ये जो है फिंगर हो गया, सबका अलग अलग नाम है ना। ये नेल हो गया मतलब नाखून हो गया, तो सबका अलग अलग नाम है। उसी तरह से जब पैराग्राफ लिखिएगा, स्पीच लिखिएगा, तो उसमें सबका अलग अलग नाम होता है बाबू। वही नाम जानना है कहाँ कहाँ किसका यूज होता है। जैसे आंख का फंक्शन है देखना, नाक का फंक्शन है सूंघना, जुबान का फंक्शन है बोलना, कान का फंक्शन है सुनना। सिमिलरली जो पार्ट्स ऑफ द बॉडी का अलग अलग फंक्शन होता है, उसी तरह से सारे वर्ड्स का अलग अलग फंक्शन होता है कि नाउन का क्या काम है, प्रोनाउन का क्या काम है, एडजेक्टिव का क्या काम है, एडवर्ब का क्या काम है, प्रीपोजिशन का क्या काम है, कंजक्शन का क्या काम है, इंटरजेक्शन का क्या काम है। ये सारे जो है PARTS OF SPEECH में आते हैं। ओके, अगर हम हिंदी की बात करें बाबू कि PARTS OF SPEECH का हिंदी क्या होता है, तो याद रखना है इसका हिंदी होता है बाबू शब्द भेद। क्या होता है? शब्द भेद। शब्द भेद मतलब शब्दों का भेद। ओके, जिसे हम शब्द भेद कहते हैं। मेरे ख्याल से कंसेप्ट क्लियर हो गया कि PARTS OF SPEECH किसे कहते हैं। ओके, एक लाइन में याद रखना है कि बॉडी का जैसे पार्ट्स है, पार्ट्स ऑफ द बॉडी, जो हम लोग नर्सरी या प्री नर्सरी में पढ़े थे कि डायग्राम बनाकर सिखाया गया गया होगा कि ये नाक है, ये कान है, ये आंख है, ये बाल है, ये चेस्ट है, ये हैंड है, ये फिंगर है, ये सारे चीज़ हमें समझाया गया था नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी में, मनोहर पोथी में, या जो भी बुक्स जो है उसके इक्विवेलेंट आती होगी उस बुक में हम लोग पढ़े थे। ओके, अब जो है बारी आती है कि उसी तर्ज पर हम लोगों ने क्या समझ लिया बाबू, PARTS OF SPEECH। ओके, तो आइए देखते हैं बाबू PARTS OF SPEECH के। PARTS OF SPEECH अगर बॉडी है तो उसका जो है पार्ट्स कौन-कौन सा है। अगर PARTS OF SPEECH को अगर आप दादाजी मानते हैं तो उसका फैमिली कौन-कौन सा है, तो याद रखना है बाबू उसका फैमिली कौन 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 है, तो याद रखना है। यानी कि PARTS OF SPEECH को अगर दादा मानते हैं तो इसका फैमिली क्या होंगे, यानी कि उनके बच्चे हो जाएंगे noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, conjunction, interjection. ध्यान दीजिए बाबू, PARTS OF SPEECH हो गए दादाजी, क्या हो गए बाबू, दादाजी हो गए, और इनके बच्चे कौन हो गए, noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, conjunction, interjection. यानी कि PARTS OF SPEECH के कितने फैमिली मेंबर्स हो गए, माने बच्चे कितने हो गए, 8 हो गए। ओके, अब कोई पूछता है कि what is PARTS OF SPEECH, क्योंकि हम लोग टू इन वन स्टडी कर रहे हैं, grammar भी पढ़ रहे हैं, स्पोकन भी पढ़ रहे हैं, और grammar भी पढ़ रहे हैं तो दो पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, यानी कि टू पॉइंट्स ऑफ व्यू, एक तो जो है स्पोकन पॉइंट ऑफ व्यू और दूसरा competitive, competitive point of view, यानी कि जनरल grammar भी पढ़ रहे हैं, कॉम्पिटिटिव grammar भी पढ़ रहे हैं और स्पोकन भी पढ़ रहे हैं। तो मान के चलो कि PARTS OF SPEECH एक चैप्टर हो गया, तो नॉलेज तो आपको मिल गया। अब कहा जाए कि इस चैप्टर पर आपको english में बात करना है कि what is PARTS OF SPEECH, तो PARTS OF SPEECH का डेफिनेशन दे देना है। How many kinds of PARTS OF SPEECH, तो आपको जो है ये इनके बच्चे का नाम बता देना है कि PARTS OF SPEECH के जो है कितने बेटे हैं बाबू, तो 8 बेटे हैं, आठों का नाम बता देना है, वही काइंड्स में आ जाएंगे। अब जो है नाउन के कितने बच्चे हैं, यानी कि PARTS OF SPEECH अगर दादाजी है तो इसके पोते कौन-कौन है, तो आपको पता चलेगा कि अब नाउन जो है पांच तरह के होते हैं ओल्ड grammar के अनुसार, और नए grammar के अनुसार तीन होते हैं। तो आपको बताना होगा। अब कोई पूछे कि how many kinds of noun, तो बताइए कि there are five kinds of noun according to old grammar, और पांचों का नाम बताइए। According to modern grammar there are three kinds of noun, अब तीनों का नाम बताइए। हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे, क्योंकि जैसे नाउन पांच तरह के होते हैं, प्रोनाउन का भी अलग अलग काइंड्स होते हैं, एडजेक्टिव के भी अलग अलग काइंड्स होते हैं, वर्ब एडवर्ब के भी अलग अलग काइंड्स होते हैं, वर्ब के भी अलग अलग काइंड्स होते हैं, प्रीपोजिशन के भी काइंड्स होते हैं बाबू, कंजक्शन के भी होते हैं और इंटरजेक्शन के भी होते हैं, सबके अपने अपने काइंड्स हैं। यानी कि इस दादाजी के आठ बच्चे हैं, तब उनके भी बच्चे होंगे, तभी तो जनरेशन चलेगा ना। ओके, तो ये चीज आपको समझना है, कंसेप्ट समझना है। ओके, लास्ट में मैं थोड़ा सा जो है रिक्वेस्ट करना चाहूंगा बाबू कि बस कंसेप्ट एक बार और समझ लो कि पार्ट्स मतलब अंग, ऑफ मतलब का, और स्पीच के जगह पर मैंने बॉडी रखा और दादाजी को रखा था, कंसेप्ट क्लियर करने के लिए। ओके, PARTS OF SPEECH को अगर आप दादाजी मानते हैं तो उनके जो है ये बेटे हो गए noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ओके, अब बेटे के भी बेटे होंगे, यानी कि दादाजी को पोता होगा, दादाजी एक्सपायर हो जाएंगे, तो इस तरह से जनरेशन चलते रहेगा बाबू। Okay, this is the concept. अब हम चाहेंगे बाबू कि इस पर हम लोग बात करें। क्या करेंगे बाबू? बात करें। यानी कि अब आपसे कोई पूछता है, आपसे कोई सवाल कर देता है कि what is PARTS OF SPEECH, यानी कि हम PARTS OF SPEECH किसे कहते हैं। तभी मैं बता रहा था ना कि जैसे कान का काम है सुनना, नाक के काम है सूंघना, सुनना सूंघना, जुबान का काम है बोलना, आंख का काम है देखना, हाथ का काम है एक्शन देना यानी कि काम करना, पैर का काम है चलना, यानी कि every parts of the body has its own work. शरीर के जितने भी पार्ट्स है उसका अपना अपना काम है। Okay, similarly PARTS OF SPEECH के जो भी हम बता रहे थे कि इनके बच्चे हैं, जैसे नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, सबका अपना अपना काम है। ओके, तो जब डेफिनेशन दे देंगे तो उसी के आधार पर डेफिनेशन तैयार कर लेंगे कि what is PARTS OF SPEECH। रटेंगे नहीं, रट्टा नहीं मारेंगे, याद रखना है, रट्टा नहीं मारना है। आपको करना क्या है तो जवाब देना है स्मूथली कि the words which are used, करे कि the words which are used यानी कि वैसे शब्द जिनका प्रयोग होता है। कहाँ होता है बाबू? इन द सेंटेंसेस, कमा लगा दीजिए, according to their function. According to मतलब होता है के अनुसार और फंक्शन मतलब होता है कार्य, यानी कि अपने अपने कार्य के अनुसार। जैसे कान जो है सुनने का काम करता है, नाक जो है सूंघने का काम करता है, आंख देखने का काम करता है, दांत जो है चबाने का काम करता है, उसी तरह से सबका अलग अलग काम है, अलग अलग फंक्शन है। इसलिए जो है डेफिनेशन क्या कह दिया कि अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शन, फिर कमा लगाइए, divided into 8 parts is called PARTS OF SPEECH. ध्यान दीजिए बाबू डेफिनेशन पर। क्वेश्चन क्या था बाबू कि what is PARTS OF SPEECH, PARTS OF SPEECH किसे कहते हैं। ओके, मैंने डेफिनेशन दिया है कि the words which are used, यानी कि वैसे शब्द जिनका प्रयोग होता है, करे कि इन द सेंटेंसेस, यानी कि वाक्यों में होता है, अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शन, अपने अपने कार्य के अनुसार, काम के अनुसार, करे कि डिवाइडेड इनटू 8 पार्ट्स, उनके कार्य के अनुसार, काम के अनुसार उन्हें 8 भागों में बांटा गया है। करे कि इज कॉल्ड, कहलाते हैं PARTS OF SPEECH, उन्हें हम PARTS OF SPEECH कहते हैं। ओके, अब जो है सेकंड क्वेश्चन जो है उठता है बाबू, हो सकता है कि कोई इस पर पूछ दे, हालांकि सब इसी में आ गया है, इसी में आ गया है, लेकिन फिर भी कोई पूछ सकता है कि how many kinds of PARTS OF SPEECH, यानी कि PARTS OF SPEECH कितने प्रकार के होते हैं। तो हम तो यहाँ लिख ही दिए हैं बाबू कि 8 पार्ट्स होते हैं, लेकिन फिर भी इस तरह से कोई क्वेश्चन कर देता है कि how many kinds of PARTS OF SPEECH, क्योंकि हम लोग इस पर कन्वर्सेशन भी सीख रहे हैं, PARTS OF SPEECH पर हम लोग कन्वर्सेशन भी सीख रहे हैं। तो कोई पूछ दिया कि how many kinds of PARTS OF SPEECH, यानी कि PARTS OF SPEECH के कितने काइंड्स होते हैं, तो जवाब देना है बाबू कि there are eight kinds of PARTS OF SPEECH, यानी कि PARTS OF SPEECH आठ तरह के होते हैं। क्या हो गया? There are eight kinds of PARTS OF SPEECH, यानी कि PARTS OF SPEECH आठ तरह के होते हैं, such as noun, pronoun, adjective, adverb, verb, preposition, conjunction, interjection, इस तरह से इसकी चर्चा हम कर देंगे। ओके, अब थोड़ा सा हम कंसेप्ट समझेंगे बाबू कि मैं आप लोगों से अभी बता रहा था कि जिस तरह से बॉडी का जो है पार्ट्स है, मैं बता रहा था कि ये, ये नाक है, ये, ये गाल है, ये, ये ललाट है, ये हेयर है, ये कान है, तो अलग-अलग फंक्शन है, अलग-अलग नाम है। तो स्पीच का जब मैं चर्चा कर रहा था तो बता रहा था कि पैराग्राफ, एसे, लेटर, एप्लीकेशन में एक से अधिक वर्ड रहता है, एक से अधिक सेंटेंस रहता है, तो पैराग्राफ तैयार होता है, एसे तैयार होता है, नोटिस तैयार होता है, मैसेज तैयार होता है, एप्लीकेशन तैयार होता है। ओके, तो उसमें कैसे अलग-अलग नाम होते हैं, ये कंसेप्ट हम लोग क्लियर करेंगे। यानी कि कंसेप्ट ऑफ, ये समझ सकते हैं बाबू, concept of PARTS OF SPEECH। Concept मतलब समझ रहे हैं ना कि PARTS OF SPEECH का कंसेप्ट क्या है, ऑफ मतलब क्या, तो PARTS OF SPEECH का कंसेप्ट क्या है। ओके, अब मेन चीज शुरू हो रहा है बाबू, जहां से आपका हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लियर होगा। अभी तक हम लोग इंट्रोडक्शन देख रहे थे, तो याद रखना है बाबू, मान लीजिए कि अगर आप ऐसे सेंटेंस बोल रहे हैं, India is a great country of the world, ये एक सेंटेंस हो गया कि India is a great country of the world. अब जो है सवाल उठता है बाबू कि जिस तरह पार्ट्स ऑफ द बॉडी था, जैसे नाक का चर्चा मैंने किया, गाल का किया, कान का किया, बाल का किया, चेस्ट का किया, हैंड्स का किया, फिंगर्स का किया, नेल का किया, उसी तरह से अब आपको ध्यान देना है कि बाबू इंडिया क्या है, इज क्या है, ए क्या है, ग्रेट क्या है, कंट्री क्या है, ऑफ क्या है, द क्या है, वर्ल्ड क्या है।
पार्ट्स ऑफ द बॉडी जो था उसका नाम है ना जी कि ये नाक है, गाल है, कान है, मुंह है, कुछ तो है ना नाम उसका, एबीसीडी। सिमिलरली इसका जो है नाम होता है, तो याद रखना है बाबू इंडिया। इंडिया क्या है बाबू? तो नाउन है। क्या है बाबू? नाउन है। अब नाउन है तो पूछा जाएगा कि कौन सा नाउन है। ओके, इसकी चर्चा हम लोग अगले क्लास में करेंगे, घबराना नहीं है। अभी सिर्फ जान लीजिए कि इंडिया क्या है, एक नाउन है। अब चलिए इज क्या है, तो वर्ब है। अब वर्ब है तो कौन सा वर्ब है, इसकी भी चर्चा हम लोग अगले क्लास में करेंगे, क्योंकि सब चीज पढ़ना है, नाउन पढ़ना है, प्रोनाउन पढ़ना है, एडजेक्टिव पढ़ना है, एडवर्ब पढ़ना है, तो वर्ब, तो वर्ब का काइंड्स पढ़ेंगे तो पता चलेगा कौन सा वर्ब है, नाउन का काइंड्स पढ़ेंगे तो पता चलेगा कौन सा नाउन है। क्योंकि आपको एग्जाम फेस करना है बाबू, एग्जाम क्रैक करना है, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, एनडीए का, इसलिए ध्यान से पढ़िए आप लोग। ओके, चलिए आगे आ रहा है बाबू ए, तो ए क्या है बाबू? ए जो है एक आर्टिकल है। क्या है? आर्टिकल है। बुक में जाएंगे तो इसको डिटरमाइनर भी कहते हैं, डिटरमाइनर के अंतर्गत ही आता है बाबू आर्टिकल। तो आप डिटरमाइनर भी कह सकते हैं कि ये क्या है, एक डिटरमाइनर है या आर्टिकल। ओके, अब कौन सा आर्टिकल है, क्योंकि आर्टिकल का भी पार्ट्स होते हैं, अंदर जब घुसेंगे PARTS OF SPEECH के तो ये सारे चीज मिलेंगे बाबू। अभी तो हम लोग दरवाजा के बाहर ही हैं। चलो ग्रेट क्या है बाबू, तो एडजेक्टिव है। क्या है बाबू? ग्रेट जो है एडजेक्टिव है। अब एडजेक्टिव है तो कौन सा एडजेक्टिव है ये जानना जरूरी है। तो एडजेक्टिव के अंदर जो हम इन करेंगे, जैसे घर के अंदर घुसेंगे तब इन्हें पता चलेगा घर में फ्रिज कहाँ है, टीवी कहाँ है, वॉशिंग मशीन कहाँ है, सोफा कहाँ है, फ्री, मतलब कहने का मतलब कि जब तक घर के अंदर नहीं जाएंगे तब तक पता नहीं चलेगा। तो PARTS OF SPEECH जो है एक घर है। अभी उस घर को बाहर बाहर हम लोग देख रहे थे कि इसमें दरवाज़ा किधर है, जंगला किधर है, तो जंगला पता चल गया, दरवाज़ा पता चल गया। अब ये अंदर जाएंगे तब ना पता चलेगा कि फ्रिज किधर है, वॉशिंग मशीन किधर है, बेडरूम किधर है, किचन किधर है, स्लीपिंग रूम किधर है, गेस्ट रूम किधर है, ये सब अंदर जाएंगे तो पता चलेगा। घर के अंदर जाएंगे तो PARTS OF SPEECH के जब अंदर आएंगे तो पता चलेगा कि नाउन है तो कौन सा नाउन है, वर्ब है तो कौन सा वर्ब है, आर्टिकल है तो कौन सा आर्टिकल है, एडजेक्टिव है तो कौन सा एडजेक्टिव है। ओके, चलिए कंट्री पर आ जाइए। तो कंट्री क्या है बाबू? नाउन है। अब नाउन है तो कौन सा नाउन है, फिर आ गया वही बात। ओके, तो हम लोग नाउन के अंदर जाएंगे तो पता चलेगा। ऑफ क्या है बाबू? तो प्रीपोजिशन है।
और प्रीपोजिशन है तो कौन सा प्रीपोजिशन है? जब तक घर में नहीं घुसिएगा तब तक पता नहीं चलेगा। हम लोग अभी घर के बाहर बाहर घूम रहे हैं बाबू, राउंड मार रहे हैं कि ये घर है, इधर जंगला दिख रहा है, इधर दरवाजा दिख रहा है। समझ में आ रही है ना बाबू? तो PARTS OF SPEECH के बाहर ही बाहर ही अभी हम लोग घूम रहे हैं, अंदर नहीं गए हैं। ओके, चलिए उसके बाद क्या है बाबू, ये द जो है आर्टिकल है। द क्या है बाबू? आर्टिकल है। अब आर्टिकल है तो कौन सा आर्टिकल है? अंदर घुसेंगे PARTS OF SPEECH के तो पता चलेगा, grammar के अंदर घुसेंगे तो पता चलेगा। क्योंकि आर्टिकल जो है आता है डिटरमाइनर के अंतर्गत, तो डिटरमाइनर के अंदर जब घुसेंगे तो पता चल जाएगा कि जो है कौन सा जो है ये आर्टिकल है। वर्ल्ड जो है बाबू क्या है? तो नाउन है। घुसेंगे नाउन में तो पता चलेगा, घर में तो घुसिए पहले। तो अभी तक हम लोगों ने यही सीखा बाबू कि PARTS OF SPEECH क्या है, उसका कंसेप्ट हम लोगों ने समझा। और मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आप लोगों को समझाया कि कोई भी सेंटेंस लिखिएगा, जितने भी वर्ड जो है यूज होंगे, हर वर्ड का कुछ ना कुछ नाम है। वो नाउन हो सकता है, वर्ब हो सकता है, प्रीपोजिशन हो सकता है, आर्टिकल हो सकता है, एडजेक्टिव हो सकता है, कंजक्शन हो सकता है, प्रीपोजिशन हो सकता है, इंटरजेक्शन हो सकता है। जिस तरह से बॉडी का नाम है कि ये नोज है, ये चीक है, ये फॉरहेड है, ये हेयर है, ये ईयर है, ये बेली है, ये चेस्ट है, ये शोल्डर है, ये फिंगर है, ये नेल है, जिस तरह से नाम है ना बाबू, सिमिलरली सबका नाम है, क्योंकि बिना नाम का कुछ नहीं होता है। ओके, मैं जो है grammar पढ़ाता नहीं हूं बाबू, grammar के साथ खेलता हूं और बच्चों को खेलना सिखाता हूं। क्योंकि प्रोफेशनली यानी कि पेशे से मैं ऑथर हूं, राइटर हूं, यानी कि लेखक हूं। मैंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी है english spoken, grammar, ट्रांसलेशन की, जो मार्केट में अवेलेबल है। कुछ किताबें मैं दिखाना भी चाहूंगा, घबराना नहीं है। जैसे ये देख रहे हैं ना, ये सारी किताबें जो है मेरी लिखी हुई है, बहुत सारी पुस्तकें हैं बाबू। I have written so many books on English spoken, grammar and translations which are available in the market. Okay guys, तो अगर मेरा कंसेप्ट पढ़ाने का अगर समझ में आ रहा है कि किस तरह से जो है किसी चैप्टर पर जो है हम 100% कमांड करेंगे, जैसे मैंने बताया कि कंसेप्ट क्लियर करो यार, कंसेप्ट रट्टा नहीं मारो, जाके यूट्यूब पर इधर उधर भटक कर चाहे जाके किसी टीचर के पास अपना टाइम किल कर लेते हो, ये नहीं करना है बाबू, बिल्कुल नहीं करना है। वो बाबा आदम के ज़माना नहीं है कि बैलगाड़ी पर बैठेंगे और जो है महीनों महीने दो महीने में जो है दिल्ली पहुंचेंगे, कोलकाता पहुंचेंगे या मुंबई पहुंचेंगे। आज प्लेन पर बैठिए तुरंत पहुंचिए। जहां 10 घंटा 20 घंटा महीनों दिन लगता था, आप जो है घंटा में पहुंच सकते हैं, एक घंटा में। पटना से प्लेन पकड़िए दिल्ली पहुंच जाइए, दिल्ली से मुंबई पहुंच जाइए, इंडिया से जापान पहुंच जाइए। मतलब इंसान भी एकदम उड़ता हुआ परिंदा हो गया है, समझ रहे हैं ना? तो प्लेन का सवारी कीजिए और 100% कंसेप्ट क्लियर करके पढ़िए ताकि फ्यूचर में कोई कंफ्यूजन न रह सके। मैं अपना परिचय बता रहा था कि I am professionally an author, मैं राइटर हूं, बहुत सारे पुस्तकें मैंने लिखी है और कंसेप्ट मैंने PARTS OF SPEECH का बताया कि हर वर्ड का अपना नाम होता है, अपना पहचान होता है। कोई बच्चा रोड पर घूम रहा है, क्या लगता है कि किसी का औलाद है ना? उसी तरह से कोई वर्ड कहीं दिख रहा है, कोई भी वर्ड अगर दिख रहा है तो ऐसा थोड़ी कि बिना नाम का है, कुछ ना कुछ नाम है। इसलिए मैं बोल रहा था कि PARTS OF SPEECH grammar का रीढ़ होता है। PARTS OF SPEECH अगर आपको समझ में आ गया तो grammar पर आपको कमांड हो जाएगा। ओके, चलिए बहरहाल मैं आपको अपनी पुस्तकें दिखा दूं। चलिए बाबू, पुस्तक से पहले जो है मेरा ऐप खुल गया, ऐप देख लेते हैं। English plus by Sanjeev Siwani, ये मेरे ऐप का नाम है, मेरे यूट्यूब चैनल का भी नाम है। अगर मेरी कंसेप्ट समझ में आ रही हो तो प्लीज़ यूट्यूब पर जाकर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए कि मेरा क्लास उन बच्चों तक पहुंचे जो नीडी हैं, वीकर ऑफ द सोसाइटी हैं, मतलब हमारे किसान भाई के बच्चे हैं, मजदूर भाई के बच्चे हैं, या फिर रिक्शा चलाने वाले, ठेला चलाने वाले, या रोड साइड में जो सब्जी बेचते हैं, फल बेचते हैं, पकौड़ा पकौड़ी बेचते हैं, या मोहल्ले मोहल्ले जो हॉकर्स का काम करते हैं, उनके बच्चों तक मेरा लेक्चर पहुंच सके, इसलिए अधिक से अधिक शेयर कीजिए। क्योंकि मैं फ्री में पढ़ाता हूं, एक रुपया लेता हूं और एक साल पढ़ाता हूं। बहुत सारे कोर्सेज है, चूंकि कोर्सेज का नाम ही है, चूंकि कोर्स का ही नाम है बाबू फैमिली पैक englishsikhe। तो फैमिली पैक मतलब क्या? आपके परिवार का टोटल व्यवस्था है english का, सिर्फ और सिर्फ लिटरेचर छोड़कर। ओके, चाहे नर्सरी से यूकेजी तक बच्चा पढ़ता हो, वन से फाइव, फाइव से एट, एट से टेन या टेन से ट्वेल्व, या परिवार में कोई प्रोफेशनल हो जैसे जॉब करता हो, सर्विस करता हो, उसको भी english सीखना हो, या कोई विदेश जाना चाहता हो उसको भी स्पोकन सीखना हो, grammar सीखना हो, वो सब लोगों के लिए इसमें कोर्स अवेलेबल है। इसलिए इसका नाम है फैमिली पैक englishsikhe। ओके, एक रुपया में मात्र मैं पढ़ाता हूं बाबू, एक रुपया, उसमें पांच किताब भी मैं देता हूं, फाइव बुक्स, जो स्पोकन का कंप्लीट कोर्स है बाबू। थोड़ा सा आइए देखते हैं बाबू बुक्स कौन कौन से है। ध्यान दीजिए बाबू, ये बुक नंबर थ्री है। मैं बता रहा था कि पांच किताब है, तो ये बुक नंबर थ्री है। बुक का नाम है बाबू zero to hero A B B C spoken English. यहां ध्यान दीजिए, विशेषकर पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है। ये सचमुच में अंग्रेजी सिखाने का जादू है। अभी तुरंत मैं बताऊंगा ये कैसे जादू है। ये बुक नंबर थ्री है। यहां ध्यान दीजिए बाबू, ये बुक नंबर टू है, A B B C spoken English, पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है। बुक नंबर वन हो गया।
ये रहा बाबू बुक नंबर टू, यानी कि अभी हम लोग क्या देखे, वन टू और थ्री। ओके, तो याद रखिए बाबू ये बुक नंबर टू है। और कैसे जो है ये कह रहा है ना कि पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है, तो कैसे जादू है ध्यान दीजिएगा। क्योंकि आपके सामने जो है स्क्रीन पर दो चैप्टर दिख रहा होगा, आर्टिकल और वॉइस। आर्टिकल पर अगर आप एक कविता याद कर लेते हैं, जैसे पार्टी, पुस्तक, सरिता, सवारी, पत्र, पत्रिका, मकान, दुकानदारी, पदवी, सैनिक, बाजा, जाति, दिशा, रेट, अंग और द को लगावे सुपरलेटिव के संग। अगर इस कविता का कंसेप्ट समझ लेते हैं तो द का आपका 80% जो है प्रयोग खत्म हो जाता है। देख रहे हैं ना कि पार्टी किसे कहते हैं, पुस्तक किसे कहते हैं, सरिता किसे कहते हैं, सवारी किसे कहते हैं, मतलब इस कविता का जो है कंसेप्ट समझ लेना। ये चैप्टर हम पढ़ा भी चुके हैं, ऐप पर लेक्चर अपलोड है, यूट्यूब पर भी अपलोड है, वहां से अपना क्लास पूरा कर लीजिए। ओके, चलिए सेकंड चैप्टर कह रहा है वॉइस। देखिए कितना खूबसूरत जो है और कितना स्मार्ट, कितना स्मार्ट और कितना जो है ट्रिकफुल जो है इसका ट्रिक है। जैसे कह रहे हैं कि ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनावे, यानी कि अगर एक्टिव वॉइस में सेंटेंस दिया होगा उसमें क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनावे, यानी कि जो ऑब्जेक्ट होगा ना उसको सब्जेक्ट बना दीजिए। उसके बाद कह रहे हैं कि सहायक क्रिया को जोड़ दें। अब जो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट पर आए, के जगह पर आएगा तो उसके अनुसार जो है सहायक क्रिया को जोड़ दीजिए, जैसे is, are, am, shall, should, may, might, can, could, ये सब सहायक क्रिया उसको जोड़ देना है। उसके बाद कह रहे हैं कि मुख्य क्रिया का तीसरा रूप, यानी कि उसमें जो मुख्य क्रिया दिया गया हो, यानी कि मेन वर्ब हो, उसका थर्ड फॉर्म लगा दीजिए। उसके बाद करें कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, जैसे ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाए वैसे ही आप सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दीजिए। उसके बाद करें कि बाई से मोड़ दें, यानी कि बाई हिम, बाई हर, यानी कि बाई से उसको मोड़ दें। देख रहे हैं ना थ्योरी, इतना स्मार्ट थ्योरी है कि अगर इस थ्योरी का कंसेप्ट अगर समझ जाते हैं तो कोई भी एक्टिव वॉइस का सेंटेंस होगा उसे आसानी से पैसिव वॉइस में आप चेंज कर सकते हैं। ओके, इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा था कि मैं grammar के साथ खेलता हूं, बच्चों को खेलना सिखाता हूं। देख रहे हैं ना कितना खूबसूरत जो है आपको ट्रिक मिला। तीन किताब हम लोगों ने देख लिया बाबू, ये चौथी किताब पर ध्यान दीजिए, यानी कि book number four, zero to hero A B B C spoken English, पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है, सचमुच में जादू है बाबू। आप बुक, बुक जो है एक बार ओपन करके जरूर देखिएगा। बुक नंबर फाइव देखिए, ये मोहतरमा जो है, देख रहे हैं ना, अखबार पढ़ रही हैं अंग्रेजी का। इससे पता चल रहा होगा कि बुक नंबर फाइव जो है स्पेशली अखबार पढ़ने के लिए है। हाथ में है ना अखबार, english न्यूज़पेपर है बाबू। और याद रखिएगा, मैं english सिखाता हूं तो ऐसा नहीं है कि मैं दूसरी भाषा पर ध्यान नहीं देता हूं, मैं हर भाषा पर ध्यान देता हूं। जैसे याद रखिएगा, love all languages, respect Hindi and Urdu, but speak English, but speak English. English बोलनी है क्योंकि आज हमारी हर जरूरत के लिए जरूरी है english बाबू। ये रहा बुक नंबर फाइव, स्पेशली अखबार के लिए है बाबू। अगर अखबार पढ़कर समझना चाहते हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, प्रोफेशन में हैं, जॉब करते हैं, सर्विस करते हैं, कोई मायने नहीं रखता है। अगर अखबार पढ़कर समझना चाहते हैं तो इस बुक का जरूर स्टडी कीजिए। मात्र बारह से तेरह रूल है इसमें। कितना रूल है बाबू? मात्र बारह से तेरह रूल है। अगर बारह से तेरह रूल अगर आप पढ़ लेते हैं, उसको समझ लेते हैं, तो आप अंग्रेजी का अखबार पढ़कर समझ सकते हैं। ओके, चूंकि यहां दिया गया है न्यूज वर्ड्स, उसमें क्लासिफाइड वर्ड्स भी मिलेगा। पॉलिटिक्स का वर्ड अलग हो गया, बिजनेस का अलग हो गया, कोर्ट कचहरी में यूज होने वाले अलग हो गया, मिसाब का अलग हो गया, बाढ़ आता है उसका अलग हो गया, बॉलीवुड इंटरटेनमेंट का वर्ड अलग हो गया। टोटल वर्ड्स जो है क्लासिफाइड करके मैंने दिया है। ओके, चूंकि बुक नहीं है, सचमुच में अंग्रेजी सिखाने का वो जादू है। चलिए उसके बाद कह रहे कि न्यूज हेडलाइंस, तो वही तो कह रहा था कि बारह से जो है क्या करिए, तेरह रूल आप पढ़ लीजिए। अखबार पढ़ना अगर नहीं समझ गए तो मैं अपने लाइफ में कभी मार्कर नहीं उठाऊंगा। As a teacher, as an author मैं चैलेंज कर रहा हूं, मैं आपको यकीन दिलवा रहा हूं कि अगर बारह से तेरह रूल में अगर आपको अखबार पढ़ना नहीं आ गया तो मैं अपने लाइफ में कभी मार्कर नहीं उठाऊंगा, अपने आप को ऑथर नहीं मानूंगा। सो गाइस प्लीज इस बुक को पढ़िए, क्योंकि बुक नहीं सचमुच में जो अंग्रेजी सिखाने का ये जादू है। और घड़ी अब इशारा कर रही है, मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.